एक instant geyser और Storage geyser में सबसे बड़ा फर्क यही है कि एक Storage geyser गर्म पानी को अपने स्टोरेज टैंक में स्टोर करके रख सकता है। सो जितना बड़ा टैंक होगा उतने ही ज्यादा family members at a time पानी को यूज कर पाएंगे। लेकिन एक instant geyser की टैंक कैपेसिटी बहुत ही कम होती है, जिस वजह से वो पानी को स्टोर नहीं कर पाता। लेकिन एक instant geyser को ऑन करते ही वो तुरंत गर्म पानी देता है, वेरास एक Storage geyser को ऑन करते ही वो गर्म पानी देने में पाँच से छह मिनट टाइम लेता है। अगर आप सर्दियों में गर्म पानी का शावर लेना चाहते हो या फिर आपकी फैमिली बड़ी है और आपको ज्यादा गर्म पानी की जरूरत है तो एक स्टोरेज वाटर geyser आप ले सकते हो। लेकिन अगर आप सिंगल हो या फिर कपल हो और बाल्टी से नहाना प्रेफर करते हो then आप एक instant geyser भी ले सकते हो।